एक बार फिर इलेक्शन से पहले राम रहीम को दी जाएगी पैरोग। हर्याड़ चुनावों के बीच एक बार पर डेरा सचा प्रमुख किरमीत राम रहीम जील से बहार आएगा। चुनाव आयोग में सरकार को पैरोल की मंजूरी दिया। आयोग की तरफ से ये कहा गया है कि आदर्श आचार सहीता के नियमों को देखते हुए डेरा सचा प्रमुख को पैरोल दी जा सकती है। हाला कि इसके लिए आयोग की तरफ से तीन शर्ते भी लगाई गई है। बता दे कि राम रहीम के पैरोल और फरलो पर पहले भी सवार उठे है। वही हर्याडा गिधान सवा चुनाव की वोटिंग से पहले एक बार फिर राम रहीम बाहर आएगा। चुनाव आयोग की सूतरों का कहना है कि हर्याडा सरकार को बेजे गए लेटर में तीन शर्तों का उल्ले किया गया। पहली शर्ट यह है कि राम रहीम चेल से बाहर आने के बाद हर्याडा में विजिट नहीं करे। दूसरी शर्ट यह रखी गई है कि चुनाव के दौरान कोई भी पॉलिटिकल एक्टिविटी नहीं करे। इसके साथ ही वो शोशल मीडिया से भी कोई चुनाव भी एक्टिविटी नहीं करेगा। साथ ही आयोग की ओर से ये भी कहा गया है कि यदि राम रहिम के द्वारा आचार सहीता या दीगई सर्टों का उलंगन किया गया तो उसकी पैरोल तुरंत ही कैंसल गादी चाहिए।